आज रात दस बचकर 27 मिनट पर मंदरों के कपाट जो है वो बंद हो जाएंगे जिहां इस दौरान श्रधालू भगवान के दर्शन नहीं कर पाएंगे इस साल का ये पहला और आखरी सूर ग्रहन रविवार को लगेगा इसका सूथ तक 12 घंटे पहले शनिवार रात दस बचक 27 मिनट पर शुरू हो जाएगा शुरू खंड ग्रहन होगा ये दिखाई देगा इस दौरान मंदरों के कपाट भी बंद रहेंगे ऐसे में भक्त सूर ग्रहन के मुक्ष काल के बाद ही रविवार श्राम से दुबारा दशन कर पाएंगे खंड ग्रहन है ये दिखाई देगा हलांकि इसको लेकर जो मंदिरों के कपाट है उसको पूरे तरीके से बंद रखा जाएगा और आपको बता दें कि जैसा कि कई लोगों का सोचना है कि इस दौरान हम क्या कर पाएंगे या क्या नहीं कर पाएंगे और मंदिर के प्रचार हैं उनसे उनकी के लाए बी जानते हैं कि किस तरीके से और यहां पर मंदिर के कपाट बंद रखे जाएंगे और इस ग्रहन का जो महत्रे वो किस तरीके का होगा दस सत्ताईश रविवार को 1027 से प्राता से ग्रहन लग रहा है बारा घंटे पहले 1027 से हम लोग सभी धार्मिक पूजा पाथ अन्यकृत अपना रोक लेंगे दूसरी चीजे है कि इसका प्रारम सुबह 1027 पर होगा मध्यान बारा बारा होगा और एक बज़ के 58 मिनट पर ग्रहन की समापती है जब तक के ग्रहन रहेगा इसमें भगवान का पूजन अर्चन न करके जाप का महत्व जाप किया जाता है तो साफ तोर पर हन्मान सेटू के प्रचार जी मौदूते इंका कहना ये है कि कल जिस तरह से सूर ग्रहन लग रहा है वो राशियों पर डिपेंट करते हैं कि किसके लिए शुब होगा किसके लिए शुब होगा झाल